Hello everyone, I am Gaurav and you are watching my YouTube channel Physics Pathshala. तो भाई जो आज का टॉपिक है it is for class 11th and the topic name is integration. Already हम Mathematical टूल्स में डिफरेंशिएशन और उसके एप्लीकेशन मतलब मैक्सिमा और मिनिमा पढ़ चुके हैं। अब Mathematical टूल्स में integration की जो नॉलेज है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपको Physics अच्छी तरह समझनी है तो। Integration और डिफरेंशिएशन का जो रो-, रोल है Physics में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा। हर चैप्टर में हर टॉपिक में आपको ये लगभग लगभग मिल जाएगा, integration भी और डिफरेंशिएशन भी, तो उनको बहुत ध्यान से आपको समझना है। चलिए तो बिना टाइम वेस्ट के हम शुरू करते हैं। Integration क्या होता है समझिए। चलिए भाई तो शुरू करते हैं integration. अब आप सपोज कीजिए आपके पास एक वाई एक्स ग्राफ है। क्या है? वाई एक्स ग्राफ। ओके, ये वाई एक्स ग्राफ आपका एक स्ट्रेट लाइन होता है, इमेजिन करो आप, ये एक स्ट्रेट लाइन होता, और हम क्या कह रहे हैं कि इस वाई एक्स ग्राफ जो स्ट्रेट लाइन हमको मिल रही है, वाई एक्स ग्राफ में जो हमको स्ट्रेट लाइन मिल रही है, अगर हमें उस स्ट्रेट लाइन और एक्स एक्सिस के बीच एरिया निकालना हो, कितना बाउंड है, तो ये बहुत ईजिली निकल सकता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। यहाँ से आप एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लो सीधा, ठीक, और राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया लगा दो, तो एरिया इज इक्वल टू आ जाएगा half into base into height, ठीक। बस इसे कोऑर्डिनेट पता होना चाहिए आपको। मान लो आपका जो है वो X one comma Y one है, तो ये लेंथ हो जाएगी आपके पास वाई वन, और ये जो विड्थ है, ये जो बेस है, ये कितना हो जाएगा एक्स वन। तो इसका एरिया तो बहुत आसानी से निकल आया। यहाँ पर जो एरिया बाउंड है between graph and X axis, बहुत आसानी से, यानी एक्स वाई ग्राफ अगर स्ट्रेट लाइन होता तो उसका एरिया बहुत ईजिली निकल जाता। लेकिन इमेजिन करो यही एक्स वाई ग्राफ आपका क्या होता, कर्व होता। यही एक्स वाई ग्राफ आपका कर्व होता, कर्व होता तो हम कैसे करते। अब मानिए आपके पास एक इस तरह कर्व है, ऐसा एक कर्व है आपके पास ऐसा, ये एक्स वाई ग्राफ में एक कर्व है आपके पास, ये सर्कल नहीं है, बस एक कर्व है, ठीक है। रैंडमली मैंने बस ऐसे ही चूज कर लिया, एक कर्व है। और what you have to find, आपको पता करना है इस कर्व और एक्स एक्सिस के बीच जो एरिया है वो कितना है। इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर देते हैं। चलिए अब हमें ये एरिया निकालना है। इट इज सर्कल नहीं है, कोई सेगमेंट का फॉर्मूला मत लगा देना, इसमें सर्कल नहीं है ये, इट इज नॉट सर्कल। ये लाइन जो है वो सर्कल को रिप्रेजेंट नहीं कर रही, ठीक है भाई। अभी सर्कल अगर नहीं है तो उस केस में हम कैसे निकालेंगे इसका एरिया? हमारे पास कोई तरीका नहीं इसका एरिया निकालने के लिए, क्योंकि कोई शेप ही नहीं दिख रही है, तो कर्व है। ये क्या है भाई? कर्व है। क्लियर है? इसके लिए आप क्या करोगे, चलो अब अगर मैं इसको ट्रायंगल ऐसे बना लेता हूँ, मान लीजिए मैंने इसको ट्रायंगल बना लिया, तो उसका एरिया इस एरिया से मैच नहीं करेगा, तो ट्रायंगल का फॉर्मूला तो हम लगा नहीं सकते इसमें। अगर हम ट्रायंगल यहाँ बना भी लेते हैं तो उससे कोई खास फर्क, खास फ़ायदा नहीं मिल रहा। क्यों? क्योंकि उसका जो एरिया आएगा और जो अपना एरिया आएगा वो अलग है, और हमें चाहिए इस कर्व और एक्स एक्सिस के बीच जो एरिया है वो। अब अगर ट्रायंगल का एरिया लगाऊंगा तो ये वाला एरिया छूट जाएगा, इतना इतना, ये बस ये निकलेगा इतना इतना, ये एरिया छूट जाएगा, तो अपना आंसर सही नहीं आएगा। और कोई तरीका सोचते हैं, तो ट्रायंगल से तो बात नहीं बनी, और कोई तरीका देखें। जैसे मान लीजिए आपने एक रेक्टेंगल चूज़ किया इस जगह, एक साइड यहाँ पर एक साइड यहाँ पर हमने ऐसे चूज़ कर ली, ठीक है। और अगर मैं इसका एरिया निकालूँ तो प्रॉब्लम क्या आ रही है, यहाँ पर जो अगर हम यहाँ से एक लाइन खींचते हैं स्ट्रेट ऐसी, तो ट्रिपेजियम बनेगा, पर उसमें क्या है, ये जो ऊपर का एरिया है वो फालतू आएगा, उस लाइन से ऊपर और कर्व के बीच में जो एरिया है वो फालतू आएगा, ठीक है। और ट्रिपेजियम का एरिया भी थोड़ा टफ हो जाएगा लगा पाना। अगर मैं इसमें केवल रेक्टेंगल का एरिया लगाऊं ऐसे, तो वो ट्रायंगल पूरा बच रहा है ऊपर ऊपर का, वो भी दिक्कत कर रहा है, सिर्फ इतना एरिया आएगा। अगर ये दोनों साइड थोड़ा क्लोज ले, ले आई जाएं, इमेजिन करो आपने ये साइड थोड़ा क्लोज यहाँ पर कर दी इस जगह पर ऐसे, तो अब आप ध्यान से देखो, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करो, ऊपर एक ट्रायंगल बन रहा होगा। जैसे पिछली बार अगर मैं देखूँ तो ट्रायंगल जो बन रहा था वो काफ़ी बड़ा था, ऊपर का ट्रायंगल जैसे शेप जो दिख रही थी, ट्रायंगल तो नहीं था, कर्व है ऊपर, तो काफ़ी बड़ा था। लाइन को पास लाए थोड़ा छोटा हो गया, और पास अगर ले आते हैं तो ये और छोटा ट्रायंगल हो जाएगा। अगर और पास ले आया मैं इस लाइन को तो ट्रायंगल बहुत छोटा हो जाएगा। और जब ऐसा आप कर पाओ, दो लाइन आप बहुत क्लोज ले आओ, इतनी क्लोज कि उनके बीच की जो एक्स डिस्टेंस है वो बहुत स्मॉल हो जाए, बहुत ज़्यादा स्मॉल, इन्फिनाइटेसिमली स्मॉल, तो फिर हम ये मान सकते हैं कि एक तरह का रेक्टेंगल बन रहा है वहाँ पर। क्या बन रहा है? रेक्टेंगल। इस तरह से ये एक आप स्ट्रिप लो, बहुत पतली सी स्ट्रिप, जिसकी थिकनेस जो है ना, ये, ये थिकनेस है एक्स एक्सिस पर, वो तो डी एक्स है, और इसकी जो ऊंचाई है वो मान लो आप वाई, इस तरह से। ये जो आपके पास दिख रहा है यहाँ पर स्ट्रिप मानिए मैंने, ये जो स्ट्रिप है आपकी, आप इसको मान सकते हो रेक्टेंगल। हालांकि रेक्टेंगल नहीं है, यहाँ पर एक कर्व है ऊपर इसके इस जगह पे, यहाँ पर एक कर्व है, वो सीधे स्ट्रेट लाइन नहीं है। लेकिन अगर मैं ऐसे एक लाइन ड्रॉ कर दूं तो आप ध्यान से देखो, नीचे जो रेक्टेंगल बन रहा है उसके कंपैरिजन में ऊपर जो शेप बन रही है उसका एरिया बहुत छोटा है, जो मैंने रेड सा कर दिया है वो एरिया क्या है, बहुत ज़्यादा स्मॉल है।
और उस एरिया को हम क्या कर सकते हैं, इग्नोर। इतना इतना एरिया, ये एरिया जो मैंने इसको रेड से मार्क किया वो एरिया क्या है, इग्नोरेबल है, उसको हटा दो। क्यों? क्योंकि नीचे वाला रेक्टेंगल एरिया जो दिखा रहा है अपना और जो ऊपर वाली शेप एरिया दिखा रही है उनमें बहुत बड़ा फर्क है। नीचे वाले रेक्टेंगल में अगर उस एरिया को जोड़ भी दोगे तो खास अंतर नहीं आएगा। तो Physics में जब भी ऐसा हो कि आपकी कैलकुलेशन आसान होती हो और आंसर में खास फर्क ना पड़ता हो तो आप वो कर सकते हो बेशक। तो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास शेप थी ना इस तरह की, कर्व सा था आपके पास इस तरह का, उस शेप को हम इस तरह से मान लेंगे और रेक्टेंगल बन गया। इतने शेप को ऊपर से हटा देंगे, लेकिन ये कब होगा, जब ये लाइन बहुत क्लोज होंगी तो छोटी होती जाएगी। देखो लाइन और क्लोज करता हूँ तो और छोटा हो रहा है शेप ऊपर का, है ना। जितना ही लाइन पास में होंगी उतनी ऊपर वाली शेप छोटी होगी, उसको हम इग्नोर कर सकते हैं उस केस में। तो अब क्या होगा, आपके पास जो पतली सी स्ट्रिप है, it can be assumed as a rectangle of length जो है उसकी वाई हो जाएगी और थिकनेस इसकी dx हो जाएगी। जो इसका एरिया आएगा वो कितना आएगा, dA, ये हो जाएगा y इंटू डी एक्स। क्या हो जाएगा, y इंटू डी एक्स। क्लियर है भाई? यहां पर x is equal to x one है, यहां पर x is equal to x two है। अब देखिए इस तरह की और बहुत सारी स्ट्रिप्स होंगी इसमें, जैसे यहां पर एक स्ट्रिप मान लें हम, और स्ट्रिप मान लें इस तरह की। तो जो स्ट्रिप्स हैं, अगर इन सभी स्ट्रिप्स के एरिया को जोड़ दिया जाए, भाई ये भी एक डीए दिखाएगा इस तरह, छोटा सा एरिया ये भी दिखाएगा, ऐसी यहाँ पर और होंगी। तो इस तरह की सभी स्ट्रिप्स के एरिया, ये डीए, ये डीए और होंगे बहुत सारे एरिया, छोटे एरिया को डीए से लिखते हैं, स्मॉल एरिया इसलिए। तो इस तरह के सभी एरिया को अगर हम आपस में जोड़ दें तो क्या हो जाएगा, पूरा एरिया हमारा आ जाएगा। पर जोड़ने के लिए नॉर्मल मैथमेटिक्स नहीं है, क्योंकि ये जो dx है ये बहुत स्मॉल थी। अब इत-, इस तरह के कितने रेक्टेंगल इसके अंदर बनेंगे वो भी हमें नहीं पता। तो हम क्या करेंगे, इसको करने के लिए पूरा टोटल एरिया निकालने के लिए ये है, इस साइन को बोलते हैं जोड़ने का साइन, इंटीग्रेशन, जोड़ दो। ये कह रहा है कि ऐड कर दो, किसको ऐड कर दो, सभी एरिया को। इस तरह के जितने छोटे छोटे एरिया उनको ऐड कर दो। पर कब तक ऐसा करना है, जब तक कि ये ग्राफ x बराबर x1 से शुरू हुआ था और x बराबर x2 पे खत्म हुआ था। तो x बराबर x1 जब था आपका और जब x बराबर x2 था, उसके बीच में इस तरह की बहुत सारी स्ट्रिप्स आएंगी, उन सभी के एरिया को जोड़ दो। ये सिंबल यही कह रहा है, इसका मतलब है ऐड कर दो, किसको, जो उसके अंदर लिखा है उनको। तो इस सभी एरिया को ऐड कर दो। कब तक करना है काम, जब तक कि आपका x x1 से लेकर x2 ना हो जाए, जब तक कि सारे जितने भी स्ट्रिप्स मिलते हैं सबको जोड़ दो आप। ये कहना चाह रहा है इसमें ये सिंपली। तो ये क्या हो गया, integration of D A. तो इसको हम ऐसे लिख देंगे y इंटू डी एक्स और एक्स वन से एक्स टू आ जाएगी आपकी लिमिट, ठीक है। तो एक्स वाई ग्राफ में जो एरिया होता है, एक्स वाई ग्राफ का जो एरिया होता है वो होता है आपका integration of y with respect to x. तो हम यहाँ लिख सकते हैं area of X Y graph within proper limits is called integration of y with respect to x, ठीक है। इस स्ट्रिप को हम ऐसे भी मान सकते थे भाई x करके, तो वहां पे x इंटू डी वाई आ जाएगा, तब लिमिट y की लग जाएंगी, वो भी सही होगा आपका। तो ये था आपका integration की डेफिनेशन। अब आते हैं भैया integration का Physics में कैसे यूज करना है, वो आप जरा ध्यान से समझना। Integration का जो Physics में यूज है उसे आप थोड़ा ध्यान से समझो। बहुत ब्रॉड में हम नहीं पढ़ने वाले हैं, बहुत डीप नहीं पढ़ेंगे इसको integration को, हम सिर्फ उतना ही पढ़ेंगे जितना Physics में बेसिक बेसिक integration आपको आना चाहिए Physics के लिए। Physics integration की बहुत ज़्यादा नॉलेज Physics में यूज़ नहीं होगी, मैथ में तो बहुत बड़ा टॉपिक है, आप मैथ में इसको डीप में पढ़ सकते हो बाद में। अब देखिए कुछ फॉर्मूले हैं, जैसे अपने पास डिफरेंशिएशन का फॉर्मूला था d over d x, x raise to the power n is equal to x n into x raise to the power n minus one. ऐसे ही यहाँ पर integration के फॉर्मूले होंगे। सबसे पहले x की पावर n का ही फॉर्मूला कर लेते हैं, चलिए देखते हैं कैसे होगा। यही फॉर्मूला आपको सबसे इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट फर्स्ट फॉर्मूला, इसका सबसे ज़्यादा यूज होगा, x raise to the power n d x. तो इसका फॉर्मूला होता है x की power n plus one divided by n plus one, और प्लस एक कांस्टेंट सी आता है, और ये नहीं आता है अगर यहाँ पर लिमिट्स लगी हुई हैं, जैसे एक्स वन एक्स टू लिखा हुआ है और फिर लिखा है एक्स की पावर एन डी एक्स, तो हो जाएगा आपका एक्स की power n plus one upon में एन प्लस वन, और लिमिट लग जाएंगी एक्स वन नीचे एक्स टू ऊपर, फिर यहाँ पे कांस्टेंट नहीं आएगा। ये इनडेफिनेट है और इसको बोलते हैं डेफिनेट integration। लिमिट के साथ ही करना होता है हमको मोस्ट ऑफ द केसेस में, Physics में नीचे वाला ज़्यादा यूज होता है। लिमिट कैसे रखते हैं, लिमिट ऐसे रखते हैं, one upon n plus one तो बाहर है, कौन नंबर है वो बाहर आ जाएगा, और पहले x के प्लेस पे एक्स टू पुट करेंगे विद पावर, फिर माइनस लगाएंगे x के प्लेस पे एक्स वन पुट करेंगे विद पावर, तो ये इसका आंसर होगा। ये डेफिनेट और ये इनडेफिनेट। क्लियर है भाई? नीचे वाले का हम अधिकतर यूज़ करेंगे। अब इसका एग्जाम्पल देखो कैसे कैसे करते हैं भाई इसको, और इसमें भी वही प्लस माइनस वाले रूल है, तो प्लस माइनस में आप अलग अलग कर सकते हो। मल्टीप्लाई का भी रूल है, पर वो रूल बहुत ज़्यादा बड़ा है इसलिए मैं उसे नहीं कराऊंगा, Physics में उतना आएगा भी नहीं। अभी मान लीजिए आपका x cube plus four x plus three दे रखा हो और इंटू लिखा हुआ है डी एक्स, इस तरह से। यहाँ पर लिमिट लिखी हुई है वन से लेकर टू। सॉल्यूशन देखिए इसे कैसे करना है। पहले तो integration का सिंबल एक्स क्यूब, हाँ यहाँ से integration और डी एक्स दोनों हट जाएंगे, बस एक्स की पावर एन का आंसर ये आएगा जो मैंने लिखा हुआ है। तो इसकी हेल्प से आपको करना है ये।
इस तरह से। एग्जाम्पल देखो आप ध्यान से जरा। चलिए मैं ऊपर से मिटा रहा हूँ इसको, चलिए पहले नीचे कर देता हूँ एक लाइन और, उसके बाद मिटा देंगे। ये तो सीधे इससे कंपेयर कर लो आप डायरेक्ट, x की पावर n था, यहाँ पर क्यूब है, तो n की वैल्यू क्या है, थ्री है। dx हट जाएगा, ये सिंबल हट जाएगा, बस x की पावर थ्री की जगह x की पावर फोर अपॉन में फोर आ जाएगा। जो पावर होगी वही पावर डिवाइड करनी है, बाद वाली, पहले वाली नहीं। लिमिट वन से टू प्लस कांस्टेंट इसमें भी बाहर आता है पिछली बार की तरह सेम, फिर अंदर क्या बच जाएगा x d x one से टू प्लस यहाँ भी कांस्टेंट आ जाएगा बाहर, अंदर बचेगा x की पावर जीरो। भाई अगर हम ऐसे लिखें three into one into d x, तो थ्री आ जाएगा बाहर, अंदर बचेगा वन इंटू डी एक्स, और वन को हम लिख सकते हैं x raise the power zero, जो भी लिमिट थी वो आ जाएगी। तो इस तरह से लिखा है मैंने इसको, क्योंकि किसी की भी पावर जीरो वन के बराबर होती है, तो x की पावर जीरो से खास फर्क नहीं पड़ेगा, बस वन के प्लेस से मैंने लिख दिया है। अब इसमें फॉर्मूले लग जाएंगे, इतना फ़ायदा मिलेगा हमको। ये फॉर्मूला आपने नोट कर लिया होगा, इसका एग्जाम्पल भी देख लो, फिर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर पहले अपर लिमिट पुट करनी है, टू के प्लेस पे फोर, ये वन अपॉन फोर को आप बाहर लिख दो पहले जो नंबर है, और फिर लिमिट x के प्लेस पे टू पुट कर दो, पावर जो लगानी पड़ेगी, फिर माइनस x के प्लेस पे वन पुट कर दो, जो पावर लगी लगानी पड़ेगी। ये फोर तो बाहर है, यहाँ पर x की पावर वन है तो ये हो जाएगा आपके पास, ये तो लिमिट थी, x की पावर वन है ना इस जगह पे, तो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन में टू, एक पावर बढ़ती है इसमें, पिछली बार एक पावर कम होती थी, इस बार बढ़ती है, ये उल्टा है किसका, integration का। ये थ्री आगे आ जाएगा और x की पावर जो जीरो है वो हो जाएगी जीरो प्लस वन का मतलब वन, और अपॉन में क्या आ जाएगा वन, एक बढ़ जाएगी, जीरो थी वन टू टू लिमिट आ जाएगी, टू टू जा फोर टू जा एट टू जा sixteen minus one plus four into, ये टू भी आप बाहर निकाल दो पहले जो नंबर है ऊपर टू की टू की टू का स्क्वायर माइनस वन का square plus three into two की पावर वन माइनस वन की पावर वन को बाहर निकालने का कोई मतलब नहीं, वो तो वन ही रहेगा। अब ये हो गया सॉल्व, बस सिंपल था, कुछ भी खास नहीं है इसमें, बिल्कुल सिंपल सिंपल है ये। Four into three upon two हो जाएगा प्लस थ्री इंटू टू हो जाएगा, तो fifteen by four plus six plus six, तो ये आपके पास जो आ जाएगा आंसर, सॉल्व कर लो, इसका आंसर हो जाएगा आपके पास।
एलसीएम लेने के बाद ये आ जाएगा। कोई भाई कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाए तो अपने हिसाब से देख लेना, आप लोग खुद कर लेना सही, ठीक है, तरीका यही रहेगा। कैलकुलेशन में कहीं प्लस माइनस में गड़बड़ हो जाए तो अपने हिसाब से देख लेना, ये हो जाएगा आपके पास, ठीक है। इस तरह से भाई सॉल्व करते हैं इसको। चलिए अच्छी बात है। अब कुछ और फॉर्मूले देखो आप इसके, जैसे x की पावर n का तो फॉर्मूला हो गया, सिंपल फॉर्मूला था। अब हम देखते हैं कुछ और फॉर्मूले। सेकेंड फॉर्मूला है integration of sine x d x, इसका होता है माइनस कॉस एक्स प्लस एक कांस्टेंट लगा लेंगे, और जब लिमिट दोगे तो कांस्टेंट मत लगाना आप, ठीक है, अभी लगा देता हूँ मैं इसमें। ये कांस्टेंट निकालना नहीं, घबराओ मत, कभी निकालना नहीं पड़ेगा, अपने को लिमिट्स दे रखी होंगी। जैसे मैं लिमिट्स कर दूंगा वैसे यहाँ पे लिमिट लग जाएंगे, काम खत्म हो जाएगा, ठीक है। कॉस एक्स डी एक्स, ये आपका plus sine x plus c हो जाएगा। साइन एक्स कॉस एक्स का मेन है जो आपको याद रखना है हमेशा। फिर यहाँ पर आएगा आपके पास sec x into tan x d x, ये आपका सेक एक्स प्लस सी के बराबर होता है। Integration of sec square x, ये होता है आपका टेन एक्स के बराबर। क्लियर है? Minus cosec x cot x d x, ये होता है आपका minus cosec x plus c के बराबर। सॉरी माइनस नहीं है, ठीक है, माइनस तो उधर ही लगाना है, या माइनस मत लगाना, हटा देना माइनस यहाँ से। फिर कॉसेक स्क्वायर एक्स हो अगर तो माइनस कॉट एक्स के बराबर होता है। <coughs> Sorry, e raise the power x का यहाँ भी e raise the power x ही होता है, उसमें कोई चेंज नहीं करना। E raise the power x का integration with respect to x करेंगे तो ये आ जाएगा ninth. Integration of one by x करते हैं। एक और बात, जो x की पावर n का है वो इस फॉर्मूले, इसको नहीं करना उस फॉर्मूले से। क्यों? अगर मैं इसको ऊपर ला के ऐसे करने की कोशिश करूं, अभी नोट नहीं करना, अगर मैं ऐसे करने की कोशिश करूं तो आ जाएगा आपका जीरो अपॉन में जीरो, और वन अपॉन जीरो क्या आएगा, नॉन डिफाइंड, ये इन्फिनाइट बोलेंगे उसको। इस फॉर्मूले को हम उस तरीके से नहीं कर सकते तो गलत हो जाएगा, ऐसा नहीं करना आपको, इस तरह से नहीं करना। क्लियर है? इसको हटाओ। तो केवल अकेला वन अपॉन एक्स ऐसा है जिसमें आप एक्स की पावर एन का फॉर्मूला नहीं लगा सकते। इसका सीधे होता है answer log base e x.
log x base e और plus c one upon d x का। इसको ऊपर ला के पावर माइनस वन मत करना इस अकेले में, बाकी सब में आप कर सकते हो, वन अपॉन एक्स स्क्वायर में आप कर सकते हो। तो भाई ये है आपके मेन फॉर्मूले जो आपको याद रखने, इन्हीं से हो जाएगा आपका Physics का पूरा काम। और भी बहुत सारे फॉर्मूले हैं इसके, पर सारे यूज में नहीं आते, इसलिए उनको मैं जब भी बताऊंगा जब भी आपका Physics में होंगे यूज। क्लियर है? इतने फॉर्मूले बहुत हैं आपके लिए Physics में, इतने ही फॉर्मूले बहुत हैं, इतने फॉर्मूले आप नोट कर लो बस, ज़्यादा करने की आपको जरूरत नहीं है, इससे बाहर नहीं आएगा। अब तरीके सीख लो एक आध दो एक्स्ट्रा। जैसे अगर हमको इस तरह से दिया हो ए एक्स प्लस बी की होल पावर एन दिया हो, integration डी एक्स दिया हो, तो इसे कैसे करेंगे हम? ठीक है, सुनिए इसे करने का तरीका क्या होता है। इसे करने का तरीका है, आपको इसको बिल्कुल दिमाग में एक्स मान के सॉल्व करो तो ए एक्स प्लस बी की जो होल पावर है वो एक बढ़ जाती है और डिवाइड में आ जाता है एन प्लस वन। लेकिन चूंकि अंदर सिर्फ एक्स नहीं था तो आपको इसे दोबारा डिफ्रेंशिएट करना है, इंटीग्रेट नहीं करना, डिफ्रेंशिएट करना है, वो भी डिवाइड में, केवल बिना पावर के, इस तरह से। अब इसका एग्जाम्पल देखो आप, ये रूल है, ध्यान रहे जैसे मैं बता रहा हूं। जैसे कभी आपको टू एक्स प्लस फाइव की पावर दे रखी है फाइव, इस तरह से दे रखा है, ये डी एक्स लिखा हुआ है, integration लगा हुआ है, यहाँ पर एक प्लस कांस्टेंट सी भी आएगा, लेकिन उसको निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मैं लिमिट दे रहा हूँ, वन से टू लिमिट है मान लो। अब कैसे करोगे देखो, इसे, इसे तो आप सॉल्व कर लो बिल्कुल वैसे ऐसे आप करते हो तो कैसा हो जाएगा, पावर तो आगे, लेकिन सिर्फ इस फॉर्मूले का है, स्क्वायर अंदर हो गया तो फिर नहीं होता सॉल्व, वो ध्यान रखना, सिर्फ इस फॉर्मूले के लिए बता रहा हूँ मैं proper. A x plus B के टर्म्स में दे रखा हो तभी होगा, अगर ए एक्स में पावर कुछ दे रखी है अंदर तो फिर सॉल्व नहीं हो सकता वो, केवल इसके लिए है वो। तो ये आपका हो जाएगा टू एक्स प्लस फाइव की पावर सिक्स और अपॉन में सिक्स, फिर d over d x two x plus five, और integration की जो लिमिट है वो वन से टू थी, तो हमने लिमिट भी लगा दी साथ में। भाई पहले पावर सॉल्व कर ली तो प्लस सिक्स अपॉन सिक्स आ गया। इसके बाद बिना पावर के जो बचेगा उसको डिफ्रेंशिएट करना है, दोबारा इंटीग्रेट नहीं करते, डिफ्रेंशिएट करते हैं, ध्यान रखना। तो टू एक्स प्लस फाइव की पावर सिक्स और डिवाइडेड बाई आपका हो गया सिक्स इंटू, इसको डिफ्रेंशिएट कर लो तो डी ओवर डी एक्स जब अंदर जाएगा तो एक्स से एक्स कट जाएगा तो टू बचेगा सिर्फ, और plus d x over d x one होता है ना, और फाइव का हो जाएगा जीरो। Integration की लिमिट क्या है, वन से टू। अरे डिफ्रेंशिएशन तो आपको पहले से आता होगा, मैंने बना रखा है इसका video lecture. Two x plus five whole raise the power six है, डिवाइडेड में क्या है सिक्स टू ट्वेल्व आ जाएगा, और होल पावर क्या आ जाएगी भाई इसकी, वन से टू आ जाएगी होल पावर, वन से टू।
इसको हटा देते हैं अब, तो वन अपॉन ट्वेल्व तो आपका बाहर आ जाएगा और लिमिट पुट कर दो, एक्स के प्लेस पे टू पुट करना है, पावर जो है वो रखनी है, फिर माइनस, केवल एक्स के प्लेस पे लिमिट रखी जाती है, ध्यान रखना है इस बात का, बाकी जो भी चीज़ लिखी उसको लिखना पड़ता है एज इट इज, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा। इसको मैं सॉल्व नहीं करूंगा, बहुत लंबा हो जाएगा, अपने आप सॉल्व करोगे आप लोग। टू टू जा फोर प्लस नाइन, नाइन की पावर सिक्स हो गया ये, माइनस टू वन जा टू सेवन, सेवन की पावर सिक्स हो गया, इस तरह से। इसको खुद सॉल्व कर लेना, मल्टीप्लाई कर लेना अपने हिसाब से, ऐसे इतने बड़े नहीं आएंगे, मैं केवल एग्जाम्पल आपको दिया था समझाने के लिए। क्यूब करके फिर स्क्वायर करके ऐड कर लेना, इसके बाद हो जाएगा सॉल्व, कई तरीके करने के, इसके बाद अपने आप कर लेना आप, केवल इसमें कैलकुलेशन बची है, कैलकुलेटर से ही कर लेना भले चाहे। चलो इसको हटा दो, हो गया अभी क्वेश्चन। इस तरह से करना भाई आपको ये क्वेश्चन जो है। और सुनिए इसके दो एक क्वेश्चन। अब मान लीजिए आपको दे रखा हो इंटीग्रेशन, रूल नहीं है बेटा ये, ये सीधे क्वेश्चन है। अब एक डिस्प्लेसमेंट मेथड का भी रूल है, तो उसको मैं सिखाऊंगा नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, काफ़ी लंबा हो जाएगा वरना video lecture. Sine three x plus four दिया हो समझने के लिए मान लीजिए, और इसमें डी एक्स दिया हो, इसे कैसे करेंगे इंटीग्रेट? क्लियर है भाई? इसमें लिमिट भी लगा दो एक्स की, three x plus pi by two कर लेते हैं इसको, जीरो से पाई ऐसे लिख दिया मैंने लिमिट। क्लियर है भाई? इसे करना अपने को इंटीग्रेट। अब देखो कैसे करेंगे सॉल्यूशन इसका। साइन का होता है माइनस कॉस, तो चुपचाप माइनस कॉस कर दो पहले, कुछ भी नहीं करना उसमें अलग, इस तरह से कर दिया। अगर ये केवल साइन एक्स होता तो इसका इंटीग्रेशन होता माइनस कॉस एक्स और बात खत्म हो जाती बस। लेकिन यहां पर एक्स की जगह पर कुछ और लिखा हुआ है, और जब ऐसा होगा तो फिर आप क्या करोगे, साइन को तो जैसे करते हो वैसे कर दो, साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस होता है, हमने लिख दिया, फिर डिवाइड करना पड़ेगा आपको डिफरेंशिएशन जो साइन के अंदर लिखा है उसका थ्री एक्स प्लस, और इसे डिफरेंशिएट करते हैं, इंटीग्रेट नहीं करते, और फिर डिवाइड भी करते हैं साथ में। लिमिट लगा दो इसमें जीरो से पाई, लिमिट क्या लगा दोगे भाई, जीरो से पाई। अब ये क्या हो जाएगा, minus cos three x plus pi by two divided by, यहां से केवल थ्री बचेगा तो कांस्टेंट है जीरो हो जाएगा, तो थ्री बच जाएगा डिवाइड में भाई आपके पास।
Minus one by three आप बाहर लिख दो, कॉस लिखा रहने दो, एक्स के प्लेस पे पाई पुट कर दो, three into pi plus pi by two, फिर माइनस कॉस की जगह एक्स की जगह पे जीरो पुट कर दो, plus pi by two, upper limit minus lower limit लगा दी। इस तरह से आया। इसको देता हूँ मिटा मैं अब। ये हो गया आपका seven pi by two, seven pi by two cos में माइनस, ये हो गया कॉस पाई बाई टू, ठीक है। और कॉस में अगर पाई बाई टू होता है तो उसका आंसर जीरो ही आता है, दिमाग लगाने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, चाहे वो किसी भी मल्टीपल में आए। क्या आ जाता है इसका आंसर? जीरो आ जाता है। Cos seven pi by two भी जीरो हो जाएगा। अच्छा ये कैसे करते हैं इसको मैं जब ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाऊंगा तब आपको बताऊंगा cos seven pi by two की वैल्यू मैंने कैसे निकाली है। अभी तो मैं लिख दे रहा हूँ, इसका अलग से मैं एक वीडियो लेक्चर बना दूंगा, cos seven pi by two की वैल्यू जीरो कैसे आई है और जो एंगल्स है वो निकलते कैसे हैं, ये भी zero. Cos pi by two भी जीरो होता है। जिन बच्चों को भी ट्रिग्नोमेट्री में दिक्कत है, जिनको नहीं आते हैं, उनको बहुत ईजिली बात ये समझ में आ जाएगी, लेकिन आज नहीं, उसको मैं ट्रिग्नोमेट्री वाले वीडियो लेक्चर में समझाऊंगा। अभी तो मैं समझा रहा हूँ integration. तो ये आपका आंसर आ जाएगा जीरो। कितना आ जाएगा? जीरो हो गया आंसर। ये था भाई, इस तरह सॉल्व करना है इसको। क्लियर है? चलिए वो डिस्प्लेसमेंट मेथड वाला भी मैं कर ही देता हूँ उसको भी। अभी एक अलग रूल है, देखो ध्यान से आप इसको। रूल क्या है, इस टाइप के क्वेश्चन ही देख लो तो क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएंगे, तो पूरी बात भी आपको समझ में आ जाएगी। जैसे मान लीजिए ऊपर लिखा हो थ्री एक्स डिवाइडेड बाई लिखा हो four x square plus two का होल स्क्वायर लिखा है इस तरह से, ये आपको दिया हुआ है। इसमें लिमिट वही लगा लो जीरो से वन, ज़्यादा कैलकुलेशन ना करनी पड़े इसलिए मैंने ऐसा कर दिया है, ठीक है भाई। इस वाले को सॉल्व कैसे करना है ध्यान से देखो इसको, इसका सॉल्यूशन थोड़ा इंपॉर्टेंट है। आपको ऐसे क्वेश्चंस में देखना है पहले ध्यान से, क्या डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन, डिनोमिनेटर का जो डिफरेंशिएशन है क्या ऊपर वाले एक्स को काट सकता है? अगर ऐसा होगा तो आपको लगाना है तुरंत डिस्प्लेसमेंट मेथड। क्या लगाना है? Displacement method. इसमें क्या करूंगा मैं, लेट मैंने पुट बिना पावर के, बिना पावर के मैंने four x square plus two को पुट कर लिया वाई के इक्वल। क्लियर है भाई? और फिर इसे डिफ्रेंशिएट कर दिया एक्स के रिस्पेक्ट में, डी वाई ओवर एक्स कितना आ जाएगा यहाँ से, एट एक्स प्लस जीरो।
इसमें dx भी लिखना होता है, dx तो integration of three x square upon four x square plus two का होल स्क्वायर, थ्री एक्स था, स्क्वायर नहीं, dx के रिस्पेक्ट में करना था। सोल्यूशन देखो आप इसका, यहाँ से आप पहले dx निकालो, dx क्या आ जाएगा, dy अपॉन में एट एक्स, dy अपॉन में एट एक्स। अब ये पुट कर दो, Y और dx की वैल्यू पुट करते हैं इस जगह पर। देखो आप इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा आपका, इंटीग्रेशन थ्री एक्स अपॉन में four into x square plus two का जो होल स्क्वायर था डी एक्स, लिमिट जीरो से वन, ये क्या हो जाएगा देखो, x को मत कुछ भी करो, x को तो x ही लिखा रहने दो, y four x square plus two को y के इक्वल माना है तो यहाँ पर आ जाएगा y और यह लग जाएगा स्क्वायर लगा तो स्क्वायर लगा दिया मैंने, dx के प्लेस पे ये पुट कर दो, क्या dy अपॉन में एट एक्स कर दिया पुट, जीरो से वन। अब क्या करा आपने, इस x से इस x को काट दिया, थ्री बाई एट तो नंबर है, सीधा बाहर आ जाएगा, इंटीग्रेशन जीरो से वन, y की पावर माइनस टू हो जाएगा ऊपर आकर, और ये हो जाएगा dy, भाई ये ऊपर आकर y की पावर माइनस टू, ठीक है, इस तरह से। अब ये क्या हो जाएगा थ्री बाई एट, अगर ऊपर भी x और नीचे भी x हो तो इसका इंटीग्रेशन नहीं होता भाई, सीधा इस रूल से करते हैं, ध्यान रखो आप इसका, ये इंपॉर्टेंट रूल है, कभी कभी आ जाता है फिजिक्स में भी। तो ये हो गया y minus two plus one divided by minus two plus one, limit लगा दो इसमें क्या, जीरो से वन, लिमिट क्या लगा दी मैंने, जीरो से वन। लेकिन एक, एक प्रॉब्लम है, और प्रॉब्लम ये है कि जो लिमिट थी ये x की थी, जीरो वन लिमिट किसकी है, x की है, जबकि यहाँ पर y लिखा है, तो उसको वापस चेंज करना पड़ेगा, उसके बाद पुट करना आप लिमिट, x में चेंज करना पड़ेगा वापस। ये आ गया आपके पास थ्री बाई एट, माइनस बाहर निकाल दो, माइनस टू प्लस वन तो माइनस वन आएगा, माइनस को बाहर लिख दिया मैंने, और इसको हम लिख सकते हैं one upon y, limit zero से वन, तो माइनस थ्री अपॉन एट। ये लिमिट किसकी है, x की है, अरे जीरो और वन तो लिमिट x की है ना, y की थोड़ी है, तो y की पहले वैल्यू पुट कर दो आप, क्या four x square by two, क्योंकि लिमिट जो हमें पुट करनी है वो x की वैल्यू के लिए करनी है, ये x की लिमिट्स हैं, जहाँ जहाँ x आएगा वहाँ वहाँ जीरो और वन रखना होता है हमको, तो y के प्लेस पे हम ये लिमिट नहीं रख सकते, तो पहले y को वापस कन्वर्ट कर दो किसमें, जो आपने माना था उसमें। तो y की वैल्यू क्या थी, four x square upon two थी ना, ये तो माना था, इसको पुट कर दो यहाँ पर, तो minus three by eight, one upon में फोर इंटू वन का स्क्वायर और प्लस टू, फिर माइनस वन अपॉन में फोर इंटू जीरो का स्क्वायर, और प्लस टू, केवल एक्स के प्लेस पे करते हैं लिमिट पुट। अब ये कितना आ जाएगा देख लो, आंसर हो गया आपका, बस यही आंसर है। अब मैंने इसी वीडियो लेक्चर में कर दिया आपका ये वाला मेथड भी, ठीक है। तो इन्हीं पे आते हैं हद से हद Physics में क्वेश्चन, इससे ज़्यादा नहीं आ सकते आपके। तो ये हो गया six minus one upon two minus three by eight, ये आपका हो जाएगा, माइनस को अंदर भेज दो, one by two minus one by six, इस माइनस को अंदर भेज दिया मैंने, थ्री बाई एट, एलसीएम सिक्स ले लो इसका, थ्री माइनस वन तो टू आ जाएगा, तो ये आ जाएगा आपका one by four, one by eight, ये हो गया आंसर। थ्री और टू मिलके सिक्स से कट जाएंगे, वन बाई एट आपका आंसर हो जाएगा। तो ये भैया इस तरह सॉल्व करते हैं इन क्वेश्चंस को, integration को, ठीक है। तो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं इसका, बस फिर आज का वीडियो हम खत्म करेंगे। बाकी जो क्वेश्चंस होंगे integration के, उसका Physics में कहाँ कहाँ यूज़ है वो मैं आपको बताऊंगा कल के वीडियो लेक्चर में, ठीक है। कुछ न्यूमेरिकल्स हम और करेंगे एक्स्ट्रा। ये दिया हुआ आपका integration, ठीक है। इसमें लिमिट नहीं रख रहा मैं, इसमें प्लस सी लगा दूंगा बाद में, सी निकल जाएगा अपने आप। ये ब्रैकेट भी लगा हुआ है, ठीक है। चलिए सॉल्व करते हैं, इसे कैसे सॉल्व करेंगे भाई। तो प्लस माइनस में एक तो आपका integration अलग अलग हो जाता है इस तरह से, इस dx का और इस integration का सभी में अलग अलग मल्टीप्लाई कर दो आप। इस x square one upon x square को x की पावर माइनस टू लिख दिया मैंने। साइन का होता है माइनस कॉस, हमें पता है, थ्री एक्स प्लस फोर जो एंगल था वो लिख दिया, लेकिन हमें पता है यहाँ पर एंगल सिर्फ एक्स नहीं है, इसको दोबारा डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है, थ्री एक्स प्लस फोर। ये रूल है, ये ऐसा ही क्यों होता है ये मैं नहीं पढ़ा रहा, जैसा होता है उसके अकॉर्डिंग हमें करना कैसे वो बता रहा हूँ मैं। ये मैथ में पढ़ाते हैं कि ऐसे ही क्यों है रूल, इसका डेरिवेशन नहीं किया मैंने, मैं आपको सिर्फ तरीका समझा रहा हूँ ऐसे करते हैं। तो आपको ऐसे के ऐसे इसको मेमोराइज कर लेना है, रट लो। एस की, एक्स की power minus two plus one, क्योंकि Physics में डेरिवेशन नहीं करा सकते, बहुत लंबा प्रोसेस वो है ये टॉपिक। सिर्फ आपके काम काम की चीज़ आपको समझा रहा हूँ मैं, जो अपने में होती है यूज, उसे थोड़ा ज़्यादा ही समझा रहा हूँ।
plus c, e की पावर एक्स का तो ई की पावर एक्स हो जाएगा, बस हो गया ये सॉल्व। एक कांस्टेंट प्लस सी और लिख देना एक्स्ट्रा, ये क्या आ जाएगा minus three x plus four, तो इसको रहने दो ऐसे ही, और अपॉन में इसको अगर हम करेंगे डिफ्रेंशिएट तो three into d x over d x तो वन हो जाएगा, तो केवल थ्री बच जाएगा नीचे, और प्लस फोर का हो जाएगा ज़ीरो। इधर आ जाओ, माइनस आगे आ जाएगा, ये बच जाएगा one by x, minus two plus one minus one आगे आ जाएगा, ये एक्स की पावर माइनस वन को वन अपॉन एक्स लिख दिया मैंने, और ये ई की पावर एक्स, बस हो गया सॉल्व। इसके बाद इसको सॉल्व नहीं कर सकते हम, बस ये आपका आंसर है, छोड़ दो यहीं पे, और प्लस सी एक कांस्टेंट और लिख देना। अगर लिमिट होती तो हम एक्स के जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ पे लिमिट पुट करते तो सी नहीं लगाते। क्लियर है भाई? तो ये है आपका सॉल्यूशन। चलिए देखें एरिया वाला क्या कंसेप्ट था, तो एरिया कैसे निकालते हैं जरा वो भी देखो आप, अब समझना इस बात को ध्यान से। अभी मान लो आपको कोई कर्व दे रखा है, जैसे y is equal to मैंने दे दिया आपको four x cube plus three x square plus x plus one, इस तरह से दे रखा है, ठीक है। Find area of curve with x axis from x बराबर जीरो से x बराबर वन तक। तो ये एरिया कैसे फाइंड करेंगे भाई, ये भी देख लो, एक क्वेश्चन खत्म करते हैं इस कहानी को फिर यहीं। सॉल्यूशन देखो इसका फटाफट। इसको हमें करना है एरिया, हम जानते हैं एरिया क्या होता है, integration of y d x. अगर x x के साथ एरिया निकालना हो तो integration y D x होगा, और y के साथ निकालना हो तो x डी वाई होगा। अभी जीरो से वन है लिमिट, y की वैल्यू पुट कर दो, four x cube plus three x square plus two x plus one, इस तरह से कर दिया मैंने। अब इसे सॉल्व कर लेते हैं अलग अलग जैसे हम करते हैं। तो फोर तो बाहर आएगा, एक्स क्यूब का हो जाएगा एक्स की power four by four, three आ जाएगा बाहर, एक्स स्क्वायर का x cube by three, two आ जाएगा बाहर, x square by two, one आ जाएगा बाहर, और अगर केवल नंबर होता है तो उसमें जो डी एक्स है ना वही आ जाएगा आपका आंसर, तो एक्स आ जाएगा इसका। देखो अलग से करके दिखाता हूँ, वन इंटू डी एक्स करेंगे तो वन आ जाएगा बाहर, एक्स की पावर जीरो डी एक्स करेंगे तो इसका आ जाएगा वन इंटू एक्स, एक्स की power zero plus one upon में जीरो प्लस वन, इस तरह से करते हैं। तो केवल नंबर लिखा हो तो वो जीरो नहीं होता पिछली बार की तरह, डिफ्रेंशिएशन में जीरो होता था, integration में जीरो नहीं होता है, ध्यान रखना इस बात का। तो यह आ जाएगा वन इंटू एक्स, और इसमें लिमिट आपकी क्या पुट हो जाएंगी, जीरो से वन, लिमिट क्या पुट हो जाएंगे भाई, जीरो से वन। अब सॉल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा, बस यही करना था इसमें।
फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, एक्स की power four zero to one plus three से थ्री कैंसिल हो जाएगा, एक्स क्यूब जीरो से वन, टू से टू कैंसिल, एक्स स्क्वायर जीरो से वन और प्लस एक्स जीरो से वन, तो वन की पावर फोर माइनस जीरो की power four plus one cube minus zero cube plus one minus zero का square square plus one minus zero. अभी आपका आ जाएगा one plus one plus one plus four आ जाएगा, ख़त्म करने। क्या हो गया आंसर आपके पास? फोर। तो ये था आपका एरिया फोर यूनिट्स, जो भी यूनिट आपने ले रखी होगी एक्स, एक्स की, वही आपका आंसर आ जाएगा। तो भाई इस तरह सॉल्व करते हैं इसको। तो ये था integration का पूरा वीडियो। आई होप आपको पूरी बात समझ में आई होगी। बाकी जो कुछ न्यूमेरिकल्स हैं उनको मैं कल और ट्राई करेंगे, बहुत सारे न्यूमेरिकल्स करेंगे कल केवल integration टॉपिक पर। तो आज के लिए इतने, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इसी टॉपिक के कुछ न्यूमेरिकल्स के साथ। ठीक है, इतना integration अगर आपने सीख लिया है तो Physics के लिए आपका सफिशियंट है। बेसिक integration ही सीखना होता है Physics में, बहुत डीप integration नहीं आता है। वैसे तो integration और डिफरेंशिएशन बहुत बड़े टॉपिक्स हैं मैथ में, इनको आप डिटेल में पढ़ना, पर यहाँ पर इतना ही बहुत है काम के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।